ये cone देख के फ्रेंड्स आपको लगेगा ना कि ये cone मैंने कैसे बनाया, बड़ी आसान तरीके से और बिना मैदे का ये cone बन के रेडी हो जाएगा। इसका क्रिस्पीनेस पे मैं आपको सुना देती हूँ, बड़ी ही क्रिस्पी cone बन के रेडी हुआ था। अचानक से मेरे माइंड में आइडिया आया और मैंने इस पर एक्सपेरिमेंट कर दिया। ये जब हम पापड़ी बनाते हैं ना, उसी से cone बनाया हमने। इसके लिए एक मेजरिंग कटोरी हमने ली है। इसी में हम लेंगे एक कप सूजी। ये सूजी है बारीक वाला, और उसका तिहाई, मतलब एक तिहाई हिस्सा जो है वो हमने आटा लिया है, वन थर्ड। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हमने oil डाल दिया। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। हाँ फ्रेंड्स, इसमें मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि मैं बनाऊंगी जो recipe इसमें बनाना है पापड़ी cone chaat, चाहे आपको जो मन करे इसमें क्रीम भी आप फिल कर सकते हैं। मिला दिया। अब ये गर्म पानी है और थोड़ा-थोड़ा करके हमें पानी डालना है। कप वही है जिससे मैंने मेजरिंग की है। तो एक कप हमने पानी लिया है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके हम मिलाते हुए इसे एक सख्त डो रेडी करेंगे। कड़ा होना चाहिए इसका जो डो होगा ना, और सूजी है तो ऑब्वियस है कि पानी सोखेगा, लेकिन गीला आपको नहीं करना है, ये ध्यान रखना है। पूरा cone ख़राब हो जाएगा यदि आप गीला कर देंगे। थोड़ा सा सख्त करेंगे, जैसा कि हम लोग कभी-कभी निमकी बनाते हैं ना, उसका डो लगाते हैं ना, तो वैसे ही लगा देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने डो लगा के रेडी कर लिया है और सख्त आटा हमने लगाया है और थोड़ा सा पानी का छींटा अब इसके ऊपर देंगे हम, हल्का सा ड्रॉपलेट्स जैसे देख रहे हैं। तो अब इसे हमें क्या करना है कि अब हम किचन काउंटर पे इसे रखेंगे इस तरह से और हथेली की हेल्प से ना इसको हम बढ़िया से गूंद लेंगे। इसका एक बढ़िया डो रेडी कर लेंगे गूंदते हुए। सभी चीज़ें आपस में ना मिल जाती हैं बहुत अच्छी तरह से जब हम ऐसे कर लेते हैं तो। तो यहाँ इसे करके फ्रेंड्स हमने गोला एक ठो बना लिया इसको, और एक कॉटन का कपड़ा लेंगे। आप हैंकी वैंकी कुछ भी ले सकते हैं, मसलिन क्लॉथ भी ले सकते हैं। तो उसमें आप इसे गीले कपड़े में लपेट के 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो ये हमने 10 मिनट रेस्ट, रेस्ट करने के लिए रख दिया। ये पानी देख लीजिए, हमने एक कटोरी ली थी ना, इसमें आधी कटोरी बची हुई है। ये Aluminium foil है, बहुत बड़ी ही ईजिली मार्केट में अवेलेबल है। तो इसे हमने दो भागों में कट कर लिया है। और cone क्योंकि मैं बहुत बड़े नहीं बनाऊंगी, मीडियम साइज़ के cone बना रही हूँ। आप स्टार्टर के रूप में भी उसे किसी को सर्व कर सकते हैं, उसमें कुछ भी फिल करके। तो इस तरह से हमें cone बना लेना है। जैसे मेहंदी की कीप हम लोग रेडी करते हैं ना, वैसे ही बस आपको मैंने जैसे रेक्टेंगल शेप दिखाया वैसे घुमाते हुए देखिए। पहले आप इसे एक बार पेपर पे ट्राई कर लीजिएगा कि ये cone कैसे बन रहा है, और सेम ऐसे ही मेथड को फॉलो करते हुए आप एक cone बनाइएगा जैसे कि मैं बना रही हूँ। और ये एल्युमिनियम रैप है तो आराम से इसे चिपकाने वगैरह का ज़रूरत ही नहीं पड़ता है। तो ये दो cone मैंने रेडी किया है क्योंकि मैंने ना अपने घर में कुछ लोगों को बुलाया था, तो उसी के लिए मैं cone रेडी कर रही थी। तो आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हैं और एक बार में ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं। तो छोटी सी लोई लेंगे और पूड़ी के आकार में, पूड़ी जैसा हम बना दें ना वैसे ही बनाना है, लेकिन इसे थोड़ा पतला बनाना है, मोटा मत कीजिएगा। सूजी है ना तो पतला करके और इसे प्रिक कर देंगे, कांटा चम्मच की मदद से इसे प्रिक कर देना है, नहीं तो ये फूल जाएगा पूड़ी की तरह। और कटोरी, उसी कटोरी से मैंने इसे कट कर दिया।
एक इक्वल साइज़ होने के लिए हमें इसे लगातार कट कर करके ही बनाना है। इक्वल साइज़ होगा, एक बराबर साइज़, आपको दिक्कत ही नहीं आएगी। अब cone पे हम इसे इस तरह से देखिए कवर करेंगे और ये पानी इसमें थोड़ा सा आपको लगाना होगा। साइड में देखिए जिस तरह से मैं स्प्रेड कर रही हूँ ना, नहीं तो उस किनारे खुल जाएंगे ऑयल में जाते से, तो ये पानी ज़रूर लगाइएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये cone बन गया है। इसी तरह से दूसरा भी हम रेडी कर लेंगे। किनारे पे थोड़ा सा पानी देंगे कि ताकि वो आसानी से चिपक जाए। और बड़ा ही अच्छा cone बन के रेडी हुआ था फ्रेंड्स। ये वीडियो मेरी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कीजिए। तेल को गर्म करेंगे, लेकिन उसे हमें मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है, बहुत ज़्यादा मत गर्म कीजिएगा। मीडियम फ्लेम पे गर्म करके और अब cone जो हमने रेडी किया है, देख रहे हैं जैसे मैं cone इसमें डाला मैंने ना, तो ये ज़्यादा तेज़ी से नहीं फ्राई हो रहा है, धीरे धीरे स्टार्ट हो रहा है। तो इससे एक बेनिफिट है ना कि इसका क्या होगा ना कि बड़े बड़े बुलबुले जो निकल जाते हैं ना जब भी हम फ्राई करते हैं, तो वो बुलबुले इसके ऊपर नहीं आएंगे, बबल्स एकदम ये चिकना फ्राई होगा जैसा हो रहा है। और medium flame, medium to low flame पे इसे हमें क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई करना है। और ये आराम से फ्रेंड्स आप इसे डब्बे में पैक करके रख दीजिए, ये आपको 8 से 10 दिन तक एकदम ऐसे ही क्रिस्पी रहेगा। जैसा आप इसको फ्राई करेंगे ना, आराम से क्रिस्पी रहेगा। तो इस तरह से इसी मेथड को फॉलो करते हुए मैंने सभी cone बनाया। इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है cone को पहले, और तब ये जो Aluminium रैप है ना उसे धीरे से आप निकाल लेंगे। और जितना डो है आप इसी तरह से पूरा cone रेडी कीजिए, जैसे कि देख रहे हैं ना मैंने किया है। अब इसमें आप चाट बनाइए उसे फील कीजिए, या कोई मीठा बनाइए उसे फील कीजिए, या आइसक्रीम। Bye bye friends.